Kalateet Kaushal के यूट्यूब चैनल में अगर आप प्लेलिस्ट के व्यू में जाते हैं तो यहाँ पर कई सारी प्लेलिस्ट हैं, उनमें से एक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और machine learning के ऊपर। इस प्लेलिस्ट में मैं ऑलरेडी कई सारे वीडियोस बना चुका हूँ to explain artificial intelligence and machine learning और इनके हैंड्स ऑन प्रोजेक्ट्स। इसमें मैं ऑलरेडी Pictoblox के ऊपर भी कुछ वीडियोस बना चुका हूँ लीनियर रिग्रेशन पर और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग पर। इस वीडियो में हम Pictoblox के Face Detection Extension को समझते हैं। तो मैं Pictoblox क्रोम ब्राउज़र में लॉन्च कर रहा हूँ, pictoblox.ai। यहाँ पर अब हम एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं और बॉटम लेफ्ट में हम एक्सटेंशंस में जाके अगर हम AI ML के एक्सटेंशंस देखें तो हमें ये सारे एक्सटेंशंस यहाँ मिलते हैं। मैं ये पहला एक्सटेंशन Face Detection इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये एक pre trained machine learning model है जिसको हम यहाँ पे प्रोजेक्ट बनाने में यूज़ करेंगे। इसकी कुछ कमांड्स को हम समझते हैं। तो इसमें जो पहली कमांड है वो है सेट दी वीडियो ऑन, और इससे क्या होगा कि जो पीसी या लैपटॉप का जो वेबकैम है वो ऑन हो जाएगा और कैमरा को जो भी दिखाई देगा उसके बेसिस में वो Face Detection करेगा। फिर यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट कमांड है एनालाइज इमेज, और यहाँ पे आपको चॉइस मिलती है कि आप कैमरा से इमेज को रिकग्नाइज़ करना चाहते हैं या स्टेज पे यहाँ पर जो भी हम इमेज या फोटोग्राफ या स्प्राइट अपलोड करेंगे उसमें हम Face Detection करना चाहते हैं। और एक बार हमने ये एनालिसिस कर लिया तो फिर हमारे को यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस मिलती हैं। एक है जैसे कि get the number of faces that you can see either from the camera और फ्रॉम द स्टेज, और get the expression of the face और एक्सपोजिशन ऑफ द फेस। और हम बाद में uh, ये ट्रेनिंग भी कर सकते हैं कि हम किसी फेस को आइडेंटिफाई करके हम कहें कि वो जो पर्टिकुलर फेस है उसका हम जो भी उसकी हम हम नाम या क्लास डिफाइन करेंगे। आ, तो ये एक और कमांड है। और फिर जब हम ये कर लेते हैं तो फिर हमारे को बाकी कमांड्स मिलती हैं जिस जिनको यूज़ करके हम प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, जैसे कि is the expression of the face angry, disgusted, fear, इस तरीके से। या यहाँ पर हम पता कर सकते हैं कि अगर हमने इस अपने मॉडल को किसी फेस को रिकग्नाइज़ करने में ट्रेन किया है तो क्या वो उस वक्त कैमरा या स्टेज पे एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। तो जैसे जब हम सिक्योरिटी कैमरास की बात बात करते हैं एयरपोर्ट्स में या कहीं और, तो ये जो विजन सेंसर वाले कैमराज हैं, इनको हम ट्रेन कर सकते हैं to spot a person, let's say कोई टेररिस्ट। तो हम Pictoblox के एक एक्सटेंशन को यूज़ करते हुए एक प्रोजेक्ट बनाते हैं। मैं सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि अगर हम ये कमांड लाते हैं turn the video on the stage with zero percent transparency, और उसके बाद हम केवल जानना चाहते हैं कि कितने नंबर ऑफ़ फेसेस ये रिकग्नाइज़ करता है, और जितने भी नंबर ऑफ़ फेसेस ये रिकग्नाइज़ करता है, क्योंकि मैंने ये चेक बॉक्स यहाँ पे इसको टिक कर दिया है, तो ये इट्स लाइक अ वेरिएबल, और ये वेरिएबल का काउंट कि ये कितने फेसेस रिकग्नाइज़ कर रहा है यहाँ पे हमारे को दिखा देगा। इसको ट्रिगर करने के लिए मैं इवेंट ब्लॉक ला रहा हूँ व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड। इसके बाद मैं कैमरा को ऑन करता हूँ। इस कमांड से कैमरा ऑन हो जाता है, और इसके बाद अगर मैं यहाँ पर फिर एनालिसिस शुरू करता हूँ तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कि analyse the image from the camera, और क्योंकि ये गेट फेसेस ऑलरेडी चेक्ड है, ये हमारे को नंबर ऑफ फेसेस रिकग्नाइज्ड यहाँ पर बता देगा। तो अगर मैं इसको अब फिर से रन कर रहा हूँ तो ये कह रहा है number of faces recognised is one, because इस वक्त ये केवल मेरा जो फेस है इसको रिकग्नाइज़ कर रहा है। इसके बाद हम यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि get the expression of this face, और इसको डिस्प्ले करने के लिए मैं से का ब्लॉक ला रहा हूँ कि get the expression of face one and show it for two seconds. तो अगर अब मैं इसको विद अ स्माइल फिर से चलाता हूँ तो ये कह रहा है नंबर ऑफ फेस वन है, और यहाँ पर आपने देखा होगा वो कह रहा था कि एक्सप्रेशन हैप्पी है। आ, मैं थोड़ा एंग्री एक्सप्रेशन के साथ इसको ट्राई करता हूँ तो यहाँ ये कह रहा है कि एक्सप्रेशन जो है वो एंग्री है। तो इस किस्म से ये बेसिक इसका जो फीचर है Face Detection का, वो इस तरीके से काम करता है। अब हम यहाँ पे यूज़ करते हैं स्टेज, और स्टेज यूज़ करने के लिए हम फिर कुछ यहाँ पे स्प्राइट्स जो हैं उसको अपलोड कर सकते हैं। तो मैं ऑलरेडी कुछ स्प्राइट्स तैयार कर चुका हूँ। जैसे मेरे पास एक ये स्प्राइट है जिसमें हमारे को ये पांच लोग मिलते हैं। तो हम इन पांच लोगों को आ, देख सकते हैं कि ये AI इस इनको कैसे ट्रीट करेगा। तो इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए मैं कॉस्ट्यूम्स में जाके इनको डुप्लीकेट कर रहा हूँ, और डुप्लीकेट करके मैं पहले वाले को थोड़ा कवर कर रहा हूँ। तो अब हमारे को इस स्प्राइट की तीन कॉस्ट्यूम मिल रही हैं, एक जिसमें केवल एक फेस नज़र आता है, फिर दूसरी स्प्राइट में हमारे को दो फेसेस नज़र आते हैं, और तीसरी कॉस्ट्यूम में हमारे को पांच फेसेस नज़र आते हैं। तो इससे क्योंकि हमारे को वैरायटी मिल रही है, हम ये अब दोबारा ट्राई करके देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ कह रहे हैं कि analyse image from the stage and count, तो हमारे को यहाँ ऊपर पता चली जाएगा कि फेस कितने डिटेक्ट हुए हैं। उसके बाद हम कह सकते हैं कि get the expression of maybe face one, get the expression of face two.
तो इस तरीके से जितने आ, हमारे पास यहाँ पांच फेसेस हैं तो हम एक एक करके इनको रिकग्नाइज़ करके देख सकते हैं क्या होता है। इस स्प्राइट में मैं यहाँ कॉस्ट्यूम बदल रहा हूँ और मैं पहले यहाँ कॉस्ट्यूम ला रहा हूँ कॉस्ट्यूम ए, तो केवल एक यहाँ पे हमारे को ह्यूमन फेस नज़र आ रहा है। और अब अगर मैं इस कमांड को एग्जीक्यूट करता हूँ तो वो कह रहा है फेस एक रिकग्नाइज हुआ है और पहले फेस का एक्सप्रेशन था न्यूट्रल और उसके बाद नंबर ऑफ़ फेसेस से फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब ये बेसिकली जो दिखा रहा है वो ये बाकी कमांड्स एग्जीक्यूट हो रही हैं, बट क्योंकि एक ही फेस है इसलिए expression of face two, face three, face four, face five का कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। फिर अगर मैं ये इमेज चेंज कर देता हूँ तो मैं यहाँ कॉस्ट्यूम में यहाँ कह रहा हूँ कि चेंज दिस इमेज टू जहाँ पर हमारे को दो फेसेस मिलते हैं। तो अब अगर मैं यहाँ पर ये कमांड एग्जीक्यूट करता हूँ तो आप देखिएगा कि ये नंबर ऑफ़ फेसेस बदल जाएगा और पहले ये फेस वन का एक्सप्रेशन बताएगा और फिर फेस टू का एक्सप्रेशन बताएगा। तो अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो नंबर ऑफ़ फेसेस टू, पहले का एक का एक्सप्रेशन न्यूट्रल, एक का एक्सप्रेशन फियर। अब ये obviously machine learning based model है तो जो इसकी प्रिडिक्शंस हैं वो ज़रूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट हों, पर फिर भी बाय एंड लार्ज ये काफ़ी एक्यूरेटली प्रेडिक्ट कर रहा है। उसके बाद फिर मैं जाके यहाँ तीसरी कॉस्ट्यूम ला रहा हूँ। तो अब हमारे पास स्टेज में पांच फेसेस हैं और हम इन पांचों का हम पहले देख सकते हैं कि क्या हमारा ये जो मॉडल है ये रिकग्नाइज़ करेगा कि पांच फेसेस हैं, यानी कि ये जो face detected number of faces हैं ये दो के बदले पाँच हो जानी चाहिए, और फिर एक एक करके ये हमारे को सबके एक्सप्रेशंस बताएगा। तो इस कमांड को मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ तो ये कह रहा है फाइव, एक हैप्पी फेस में भी एक से ज़्यादा हैप्पी है, कोई सैड है, न्यूट्रल एक्सप्रेशन है, फियर। तो आ, इस तरीके से हम देख सकते हैं कि ये कैसे Face रिकग्निशन का जो एक्सटेंशन है वो काम करता है। नेक्स्ट हम यहाँ Face Detection में जो ये Face रिकग्निशन ट्रेनिंग है इसको समझते हैं। तो इसके लिए हम पहले ये ब्लॉक ला रहे हैं कि turn the video on stage, because हम चाहते हैं कि पहले हम ट्रेन करेंगे इस machine learning मॉडल को टू रिकग्नाइज अ फेस, और उसके बाद हम डिटेक्ट करेंगे कि क्या वो किसी नई सिचुएशन में वो फेस को रिकग्नाइज कर पाता है कि नहीं। तो हम कह रहे हैं टर्न द वीडियो ऑन, और जनरली क्योंकि कई बार वीडियो ऑन करने में टाइम लगता है तो मैं यहाँ पर एक टू सेकेंड्स की वेट डाल रहा हूँ, और उसके बाद हम कह रहे हैं कि analyse the image from the camera और अगेन एनालिसिस के लिए थोड़ा टाइम लगता है तो मैं यहाँ पर भी just to be on the safe side एक टू सेकेंड्स की वेट डाल रहा हूँ। और तो analyse the image from the camera तो जब कैमरा एनालाइज कर लेगा तो हम कह रहे हैं कि जो इमेज रिकग्नाइज हुई है उसको कोई नाम असाइन कर देना। तो यहाँ मैं अपनी शक्ल दिखाऊँगा तो मैं कह रहा हूँ कि नाम असाइन कर देना अतुल। तो यहाँ पर ये ऐड क्लास ऐड हो जाएगी। And again to be on the safe side मैं यहाँ पर भी थोड़ा सा वेट डाल रहा हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पे कोई मैसेज दे सकता हूँ कि ये ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई है। तो मे बी मैं यहाँ कह रहा हूँ कि से फेस रिकग्नाइज्ड एंड स्टोर्ड। और अगर इसको हम थोड़ा और मज़ेदार बनाना चाहें तो मैं यहाँ पर जाके टेक्स्ट टू स्पीच का आ, ये एक्सटेंशन ऐड कर सकता हूँ ताकि you know थोड़ा इंटरेक्टिव होगा। तो यहाँ पर जो वॉइस है वो आ, कहेगी भी कि फेस रिकग्नाइज्ड एंड स्टोर्ड। और जब ये रिकग्नाइज्ड एंड स्टोर्ड हो रहा है उसके बाद हम चाहते हैं कि कैमरा जो है वो ऑफ हो जाए, तो हम यहाँ पे कह रहे हैं स्विच दी कैमरा ऑफ। तो ये जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है ये हमारा मॉडल ट्रेन हो रहा है to recognise a particular face and to store that as Atul. उसके बाद हम चाहते हैं कि अगर ये दोबारा कैमरा में नज़र आए अतुल का फेस तो हमारा जो ये machine learning मॉडल है ये रिकग्नाइज करके बता दे कि फेस रिकग्नाइज्ड है। तो इसके लिए हम यहाँ से ये डू फेस मैचिंग की कमांड ला रहे हैं और इसको एग्जीक्यूट करने के लिए मैं let's say इसको स्पेस की प्रेस्ड इसके इस इवेंट के अंदर डाल रहा हूँ। So do face matching on camera and again एक हम यहाँ पे छोटी दो सेकंड की वेट डाल देते हैं कि आ, और इससे पहले हमें कैमरा, क्योंकि हमने यहाँ कैमरा ऑफ कर दिया था तो कैमरा दोबारा ऑन करना पड़ेगा। तो हम कह रहे हैं कि switch the camera on, wait for two seconds and do face matching on the camera. तो अब फेस मैचिंग अगर हो गई है तो हम क्या चाहते हैं, तो हम यहाँ कह रहे हैं कि अगर जो हमारी क्लास वन थी वो डिटेक्ट हो जाए, क्योंकि हमने एक ही इस इस एम एल मॉडल को एक ही फेस पे ट्रेन किया है, तो हम क्या चाहते हैं, तो हम मे बी यहाँ से एक इफ़ देन एल्स का कंडीशनल स्टेटमेंट ले आते हैं। तो यहाँ हम कह रहे हैं कि if class one is detected तो हम कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस ट्रिगर करना चाहते हैं। सो फॉर एग्जांपल हम लुक्स में जाके यहाँ कह सकते हैं कि आ, अगर डिटेक्ट हो रहा है तो हम कह देंगे कि वेलकम बैक अतुल, और इसको हम टेक्स्ट टू स्पीच में भी कह सकते हैं।
और अगर फेस रिकग्नाइज नहीं हुआ है तो हम यहाँ इसको डुप्लीकेट करके कह रहे हैं, मे बी हम कह सकते हैं कि सॉरी फेस नॉट रिकग्नाइज्ड, और इसको हमारे को एक फॉर एवर लूप में डालना पड़ेगा ताकि ये कंडीशन फॉर एवर चेक करे हमारा कंप्यूटर। तो अब हमारा प्रोग्राम ये है और इन सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए मैं यहाँ कह रहा हूँ कि व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड, और एक्चुअली हमारे को यहाँ पर एक और ये डाल देनी चाहिए रीसेट द क्लास, ताकि, अ, जब हम प्रोग्राम दोबारा चलाएँ तो सारी क्लासेस रीसेट हो जाएँ और प्रोग्राम दोबारा चले। तो just to explain, green flag click में कैमरा ऑन होगा, अ, इमेज एनालाइज होगी और जो फेस दिखेगा उसको एज अतुल ये मॉडल सेव कर लेगा और बता देगा कि face has been recognised and stored. फिर कैमरा ऑफ हो जाएगा। उसके बाद स्पेस की दबाने से ये next set of instructions execute होंगी, कैमरा ऑन होगा, फेस रिकग्नाइज होगा और फेस रिकग्निशन के बाद अगर अतुल ना, अ, का फेस, जो भी फेस रिकग्नाइज हुआ है वो डिटेक्ट होगा तो वो कहेगा वेलकम बैक अतुल, और अगर फेस रिकग्नाइज नहीं होगा तो वो कहेगा sorry I don't recognise the face. तो हम इसको ट्राई करके देखते हैं। मैं ग्रीन फ्लैग क्लिक कर रहा हूँ
Face recognized and stored.
तो अब ये फेस वन रिकग्नाइज हो गया है और अब कैमरा ऑफ हो गया है। अब मैं स्पेस की दबा रहा हूँ to execute the next set of commands.
Welcome back, Atul.
तो, अम, ये जो हमारा प्रोग्राम है ये ठीक काम कर रहा है। इस एक्सटेंशन के साथ अब आप क्या प्रोजेक्ट्स बनाते हैं ये टोटली आपकी इमेजिनेशन है। Pictoblox में आप कोई चीज़ रिकग्नाइज़ करके, क्योंकि यहाँ पर हम जो बोर्ड्स हैं, अ, आर्डुइनो या माइक्रोबिट, इनको भी ऐड कर सकते हैं, तो हम इन बोर्ड्स को ऐड करके फेस रिकग्निशन के बेसिस में कुछ और ट्रिगर कर सकते हैं। जैसे यहाँ मैंने एक face recognition based door system बनाया है।
Welcome back, Atul. I have opened the door for you.
ये सारे प्रोजेक्ट्स आप क्या बनाते हैं ये आपकी इमेजिनेशन है। आई होप आप ये machine learning का एक्सटेंशन Face Detection आप इसको ट्राई करेंगे।